छोटे छोटे कच्चे आम देखते ही देखते बड़े हो जाते हैं और पक करके इतनी जल्दी ख़त्म हो जाते हैं कि कुछ पता ही नहीं चलता है। तो इससे पहले आम पक करके ख़त्म हो जाए, साल भर के लिए बढ़िया से अचार और गलका बना करके रख लेते हैं। जब भी आम ख़त्म हो जाएगा तो बाद में हम इसका लुत्फ़ उठाएँगे। तो यहाँ पे आम का गलका बनाने के लिए 300 ग्राम कच्ची आम ले ली है तो इनको साफ़ पानी से धुल लेते हैं पहले। आम को छीलते समय बहुत सारे लोग सोचते हैं इसको पहले से धुलने की क्या ज़रूरत है, छिलका उतारने के बाद इसको वैसे भी धुलना है तो पहले से नहीं धुलते हैं, इसलिए उनके हाथ ज़्यादा काले हो जाते हैं क्योंकि आम के ऊपर एक चिपचिपा सा पदार्थ लगा होता है। जब आम को तोड़ा जाता है तब वो निकलता है और आम के ऊपर वो सूख जाता है। जब आम छीलते हैं तो हाथ हमारे ज़्यादा काले हो जाते हैं क्योंकि वो पदार्थ सारा हाथ में लग जाता है। जब धुल करके आम को छीलते हैं तो हाथ हमारे काले नहीं होते हैं और आम भी बढ़िया सफ़ेद हो जाते हैं क्योंकि धीरे धीरे से वो हाथों से आम के ऊपर भी लग जाता है। धुलने के बाद आम को हम इस तरीके से मनचाहे पीस में कट कर सकते हैं, लंबा या फिर चौकोर पीस बना लेना है। अब कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। हल्का गर्म होने पर एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चुटकी हींग डालेंगे। तेल यदि ज़्यादा गर्म होगा तो हल्दी पाउडर जल सकता है। कटे हुए आम डाल देते हैं और इसे चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं। एक छोटा चम्मच स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। अब नमक डालने के बाद फिर से आम और नमक को मिक्स कर लेते हैं। कुछ सेकंड के लिए इसे मध्यम आंच पर ढक करके पकाते हैं। उसके बाद आम को चेक करते हैं। कच्ची आम में थोड़ा बहुत पानी होता है तो इसमें से थोड़ा बहुत पानी निकला है और एक कप इसमें हम पानी अलग से डाल देते हैं। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर बाद में ज़्यादा हमको जलाना पड़ता है। अब मध्यम आंच पर एक मिनट इसे ढक करके पकाना है। दूसरे चूल्हे पर हम इसमें डालने के लिए थोड़े से मसाले भून लेते हैं। एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का, काली मिर्च आप बढ़ा सकते हैं या तीखा ज़्यादा खाते हैं। एक चम्मच जीरा, सौंफ और तीन छोटी इलायची। इन सभी मसालों को मध्यम आंच पर कुछ सेकंड के लिए भूनना है। 10 से 12 इसमें मेथी के दाने डालने हैं, बिल्कुल कम मात्रा में। सभी मसाले भूनने के बाद इनको हम ठंडा करेंगे, उसके बाद इन्हें हम पीस लेते हैं। कच्चे आम को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आम को एक बार चेक कर लेते हैं। लगभग 50 परसेंट आम पक चुका है। इस टाइम पर इसमें गुड़ डाल देना है। यदि ज़्यादा आम पक जाता है तो बिल्कुल चटनी की तरह गलका बन जाता है, इसलिए आम को बहुत ज़्यादा नहीं पकाएँगे। थोड़ा सा गुड़ के साथ में भी आम को पकाना है। 300 ग्राम हमने इसमें गुड़ डाल दिया है। यदि आम ज़्यादा खट्टी है तो गुड़ की मात्रा बढ़ा करके ले सकते हैं। कुछ सेकंड के लिए हमने इस पर ढक्कन लगा दिया था ताकि गुड़ जल्दी से मेल्ट हो जाए। सारा गुड़ पिघल करके चाशनी जैसा बन गया है। अब इसमें भुने हुए मसाले का पाउडर डाल देते हैं। ये भुने हुए मसाले का पाउडर गलके में बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट देता है। तो इन मसालों को बढ़िया से मिक्स कर देते हैं।
नमक हमने इसमें पहले भी डाला था, इसलिए अब इसमें काला नमक डालेंगे। गलके में काला नमक बहुत ही अच्छा खुशबू और टेस्ट देता है, इसलिए थोड़ी सी कम मात्रा में डालेंगे क्योंकि पहले से हमने नमक डाल रखा है। थोड़ी सी इसमें कलौंजी डाल देते हैं और इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। अब हम इस पर ढक्कन लगा देते हैं एक मिनट के लिए। आंच को मध्यम ही रखेंगे। वैसे तो ये हमारा गलका बन करके तैयार हो गया है। यदि आप इसे हफ्ते भर या दो तीन दिन ही खाना चाहते हैं तो इसको और ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इस टाइम आप आँच को बंद कर सकते हैं और हफ्ते भर या दो तीन दिन इस गलके को खाकर इंजॉय कर सकते हैं। लेकिन इसे साल भर या छः सात महीने के लिए आपको स्टोर करके रखना है तो इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक और पकाना है। इसको हम लंबे समय के लिए स्टोर करके रखेंगे तो इसकी चाशनी जल्दी ख़राब ना हो, इसलिए इसको थोड़ा सा और गाढ़ा होने तक पकाएंगे। बहुत ज़्यादा बिल्कुल गाढ़ा सूखा नहीं करना है। ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, इसलिए पहले से थोड़ा सा पतला रखेंगे, बहुत ज़्यादा सूखा नहीं करेंगे, नहीं तो बिल्कुल चटनी के जैसे हाथ से छूटती नहीं है, इसलिए पहले से थोड़ा सा पतला ही रखेंगे। तो ये गलका बन करके तैयार हो गया है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, आंच को बंद कर देते हैं। खाने के लिए खट्टा मीठा आम का गलका बन करके तैयार हो गया है और इसे रखने के लिए जब भी आप इसे जार में भरें तो आठ से दस घंटा इसको खुला ही रख दें ताकि ये बढ़िया से ठंडा हो जाए। उसके बाद किसी भी कांच के बर्तन में इसको भर करके रख लीजिए, जो डिब्बा एयर टाइट बंद होता हो, और इसे फ्रीज़ में लगा करके छः महीने साल भर आप आराम से खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आम की खट्टी मीठी चटनी बना करके साल छः महीने के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आम का सीज़न ख़त्म हो जाता है उसके बाद भी आम खाने का मन कर रहा है तो आप इस तरीके से आम की चटनी खा करके इंजॉय कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारी आज की ये खट्टी मीठी आम की चटनी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं आपको इसी तरह की और भी लाजवाब नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।